नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको मखाना और बादाम को एक साथ खाने के फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं मखाना और बादाम पोशक तत्वों से भरपूर होते हैं इन में विटामिन्स, मिनरल्स और एंटी आउक्सीडेंस अधिक मात्रा में पाए जाते हैं जो स्वास्थ्य को बहतर बनाए रखने में मदद करते हैं आप अपनी रोज की डाइट में मखाना और बादाम शामिल कर सकते हैं अगर आप रोजाना मखाने और बादाम का एक साथ सेवन करेंगे तो इससे तवचा से जुड़ी कई समस्याएं, स्किन प्रॉब्लम्स दूर होंगी इससे तवचा का निखार बढ़ेगा और एजन के लक्षनों से भी राहत मिलेगी मखाना और बादाम खाने से स्किन हेल्दी और खूबसूरत बनती है मखाने और बादाम खाने से होट हिल्थ हमेशा बहतर बनी रह सकती है अगर आप रोजाना मखाना और बादाम एक साथ खाएंगे तो इससे ब्लड प्रेश समेट कई समस्याओं से राहत मिलेगी इनका सेवन करने से गंभीर हृदय रोगों का जोखिम भी कम होता है इसमें मौजूद एंटि आक्सीडेंस और अन्य पोशक तत्व होट हिल्थ को हेल्दी रखने में मदद करते हैं बरती उम्र में जोडों में दर्द होना एक आम समस्या है अधिक उम्र में ज्यादातर लोग जोडों के दर्द से परेशान रहते हैं अगर आपको भी जोडों या हड्दियों में दर्द रहता है तो आप मखाने और बादाम का सेवन कर सकते हैं मखाने में केल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है जो हड्दियों को मजबूत बनाता है जोडों के दर्द से राहत पाने और हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए आप मखाना और बादाम का सेवन दूद के साथ मिला कर सकते हैं इस से आपको काफी लाब मिलेगा अगर आप वजन को नियंतरण में रखना चाहते हैं तो भी मखाने और बादाम का सेवन करना बहत फायदे मंद होता है दरसल मखाने और बादाम का एक साथ सेवन करने से पेट लंबे समय तक भरा हुआ महसूस होता है इस से आपको जल्दी भूप नहीं लगेगी और आप ओवईटिंग से बच जाएंगे इस तरह से मखाना और बादाम वेट को कंट्रोल करने में मदद करते हैं नमबर पांच कब्ज से राहत दिलाए अगर आप कब्ज की समस्या से परेशान है तो भी आप मखाने और बादाम का सेवन कर सकते हैं मखाना और बादाम फाइबर से भरपूर होते हैं फाइबर मल को नर्म बनाता है इस से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलता है रोजाना बादाम और मखाना खाने से कब्ज से राहत मिलती है